हेलो एवरीवन, नमस्ते, welcome to diet Kundali. आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ summer special weight loss diet plan. ये एक high protein, high fibre, low calorie weight loss diet plan है। इस diet plan की सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें हमने जो भी रेसिपीज़ को ऐड किया है उन्हें बनाना बहुत आसान है। विद इन अ थर्टी मिनट्स सारी रेसिपीज़ बनकर रेडी हो जाएंगी। साथ ही साथ इन रेसिपीज़ को बनाने के लिए मैंने इसमें एक ड्रॉप भी ऑयल का इस्तेमाल नहीं किया है। ये कम्प्लीटली zero oilrecipes हैं। summer के लिए ये सारी रेसिपीज़ बेस्ट है फ्रेंड्स, और ये एक gluten free diet plan है। सो जिन्हें gluten sensitivity की इशू है वो भी चाहे तो इस diet plan को फॉलो कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज के इस सैम्पल diet plan में हमें सुबह से लेकर शाम तक में क्या-क्या खाना है। इसके साथ ही साथ फ्रेंड्स, मैंने आप सभी के साथ कई सारी high protein diet plan की वीडियोस भी शेयर की है। कुछ वीडियोस की लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से चेक कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले तो दिन की शुरुआत हम करेंगे पानी पीकर। कम से कम दो ग्लास तक का आप नॉर्मल पानी सुबह उठते साथ खाली पेट ज़रूर लीजिए। चलिए अब हम बात करते हैं Breakfast की। Breakfast में मैं लूँगी झटपट बनने वाला overnight oats की रेसिपी। सो बेसिकली इसे मुझे मॉर्निंग को लेना था, तो इसका रेसिपी का ऑलमोस्ट 90% प्रिपरेशन मैंने पिछली रात को ही कर लिया था। उसके लिए मैंने क्या किया है कि एक ग्लास जार में मैं यहाँ पे three teaspoons chia seeds add कर रही हूँ और इसके बाद यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ थ्री टेबल स्पून्स ओट्स। ये नियरली ट्वेंटी ग्राम्स का है फ्रेंड्स। साथ में ही अगर आप देख रहे हैं तो ये है दूध। सो दूध जो है ये मैं सादा काउ मिल्क ली हूँ, लो फैट वाला, और ये पूरा ग्लास भरकर नहीं है, ग्लास से थोड़ा सा कम है फ्रेंड्स। ये दो सौ एम एल का है। दूध हमें ऐड करना है, अच्छे से मिक्स करके इसका ढक्कन बंद करके फ्रिज में हमें इसे ओवरनाइट रहने देना है। नेक्स्ट मॉर्निंग जब आपको Breakfast करना है उस मोमेंट में आप चाहें तो इसमें हाफ बनाना ऐड कर सकते हैं, या तो फिर आप हंड्रेड ग्राम तक का एप्पल ऐड कर सकते हैं। आज मेरे घर में चीकू रखा हुआ था तो मैंने फिफ्टी ग्राम का चीकू इसमें ऐड किया है। एक मीडियम साइज़ का चीकू लिया था मैंने और उसका छिलका निकाल कर वो मैं अभी इसमें ऐड कर रही हूँ। इसे अभी मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और वीडियो आपको प्रॉपर दिखने के लिए मैं ये जो मिक्सचर है इसे ग्लास में ऐड कर रही हूँ फ्रेंड्स। ऊपर से मैं इसमें आठ से लेके नौ बादाम मैंने चॉप करके रखे थे, सो ये मैं ऊपर से स्प्रिंकल कर रही हूँ फ्रेंड्स। अच्छे से मिक्स कर लीजिए और हमारा जो overnight oats है ये बनकर रेडी है। फ्रेंड्स, इसको लेने के बाद कम से कम तीन से लेके चार घंटे तक बिल्कुल भूख नहीं लगती है। ये बहुत ज़्यादा हेवी रहता है और जिसे भी ना weight loss diet plan follow करते वक्त ऐसा लगता है कि मीठा खा लें, तो ये एक बहुत बढ़िया डिश है फ्रेंड्स। इसको आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। चलिए अब हम बात करते हैं Midmorning की, यानी साढ़े दस ग्यारह बजे के आसपास भूख लगती है तो इस मोमेंट में चार से लेके पाँच ओवरनाइट सोक्ड आप बादाम ले लीजिए और इसके साथ में चाहे तो आप एक कप ग्रीन टी भी ले सकते हैं। ये नहीं लेना चाहते हैं आप तो इसकी जगह पे आप 200 ग्राम तक का वाटरमेलन भी ले सकते हैं।
चलिए अब हम बात करते हैं लंच की। तो लंच जो है ये एक झटपट बनने वाली रेसिपी है फ्रेंड्स, और समर के लिए तो ये रेसिपी बेस्ट है। सो लंच में हम लेंगे dahi poha. चलिए देख लेते हैं इसे कैसे बनाना है। Dahi poha बनाने के लिए मैं यहाँ पे 25 ग्राम का पोहा ले रही हूँ। इसे हम राइस फ्लेक्स भी बोलते हैं। ये मैं पतला पोहा ली हूँ, अगर आपके पास जाड़ा पोहा है तो आप वो भी ले सकते हैं। स्पून से बोलूँ तो चार चम्मच मैंने यहाँ पे पोहा लिया है। थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे अभी हमें अच्छे से वॉश कर लेना है। और जो बाउल है, बाउल में सबसे पहले तो मैं यहाँ पे वॉश किया हुआ जो पोहा है ये ऐड कर रही हूँ। साथ में मैं अभी इसमें तीन चम्मच कटा हुआ प्याज ऐड कर रही हूँ। तीन चम्मच अभी हमें इसमें कटा हुआ शिमला मिर्च ऐड करना है। तीन चम्मच हमें इसमें कैरेट ऐड करना है। प्रोटीन्स के लिए मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ हाफ कप भरकर बॉइल्ड चना friends. So basically one fourth cup हमको जो रॉ चना लेना होगा वो नियरली 45 ग्राम के आसपास रहेगा। उसको अच्छे से वॉश करके ओवरनाइट सोक होने के लिए रहने दीजिए और नेक्स्ट मॉर्निंग आप उसको एक बार और वॉश करके उसको कुक कर लीजिए करीब तीन से लेकर चार सीटी आने तक। तो हमारा बॉइल्ड चना जो है ये बनकर रेडी हो जाएगा। सो बॉइल्ड चना मैंने इसमें ऐड किया है। साथ में मैं इसमें एक कप भरकर लो फैट दही ऐड कर रही हूँ फ्रेंड्स, ये 200 ग्राम का है। और ऊपर से अभी मैं इसमें थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर ऐड कर रही हूँ। नमक स्वाद के अनुसार ऐड कर लेना है और इसे आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए। हमारा जो high protein zero oil dahi poha है फ्रेंड्स, ये बनकर रेडी है। ये बहुत अच्छा रेसिपी है फ्रेंड्स समर के हिसाब से। इसको लेंगे ना तो पेट भी भरा रहता है क्योंकि इसमें प्रोटीन्स हमें नियरली 18 ग्राम के आसपास मिल रहा है। और साथ में ना सबसे अच्छी बात यह है इस रेसिपी की कि जब आप इसको लेते हैं तो पेट भी एकदम ठंडा रहता है, तो इसे आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। चलिए अब हम बात करते हैं Evening time की। चार साढ़े चार बजे इस टाइम पे फ्रेंड्स चाय वगैरह को स्किप करके उसकी जगह पर बटर मिल्क या फिर छाछ पीजिए। चूँकि गर्मी का मौसम है, इस मोमेंट में पानी भी हमें अच्छा पीना चाहिए और छाछ जो है ये बॉडी को ठंडा रखने में भी बहुत मदद करता है। इसमें प्रोबायोटिक्स भी होते हैं तो गट हेल्थ के लिए भी ये बहुत अच्छा है। चलिए अब अगर मैं बात करूँ Dinner की, तो Dinner जो है ये सात बजे के पहले ले लीजिए फ्रेंड्स। और Dinner में हम लेंगे High protein salad. बनाना बहुत आसान है, तो चलिए देखते हैं इसे किस तरीके से बनाना है। सबसे पहले तो मैंने यहाँ पे लिया हुआ है बॉइल्ड चना, या हाफ कप भरकर है फ्रेंड्स। सो इसके लिए अभी बेसिकली हमें क्या करना है, रॉ में 45 ग्राम्स का चना लेना होगा, वन फोर्थ कप। उसको वॉश करके आप उसको ओवरनाइट सोक होने के लिए रहने दीजिए। नेक्स्ट डे आप उसको कुक कर लीजिए तीन से लेकर चार सीटी आने तक। तो चना जो है ये अच्छे से बॉईल होकर रेडी हो जाएगा।
इसे मैंने बाउल में ऐड कर लिया है। ऊपर से अभी मैं ऐड कर रही हूँ तीन चम्मच इसमें फाइनली चॉप किया हुआ प्याज, तीन चम्मच फाइनली चॉप किया हुआ कैप्सिकम और एक बड़ा चम्मच फाइनली चॉप किया हुआ मैंने इसमें कैरेट ऐड किया है। साथ में इसमें एक मीडियम साइज़ का टमाटर फाइनली चॉप करके भी ऐड कर लीजिएगा। और फ्रेंड्स यहाँ पे देख रहे हैं तो ये है पनीर। पनीर मैंने 50 ग्राम्स लिया हुआ है। छोटे छोटे टुकड़ों में मैंने इसको कट कर लिया था। ये भी हमें बाउल में ऐड करना है। ऊपर से थोड़ा सा ब्लैक पेपर का पाउडर, थोड़ा सा नमक ऐड कर लीजिए। और टेस्ट को और इन्हेंस करने के लिए मैं यहाँ पे नींबू ऐड कर रही हूँ। आधा मैंने नींबू लिया है फ्रेंड्स। यहाँ पे तो मुंबई में नींबू का भाव बहुत ज़्यादा है फ्रेंड्स। दस रुपये में मुझे केवल दो छोटे छोटे नींबू मिले थे। सो अगर मान लीजिए सस्ते हैं नींबू तो आप एक बड़ा नींबू भी इसमें ऐड कर सकते हैं। अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए और हमारा जो Dinner है ये बनकर रेडी है। सारी रेसिपीज़ फ्रेंड्स बहुत आसान है बनाना, आप इस diet plan को ईजिली फॉलो कर सकते हैं। इसके साथ में मैंने दूसरे सैम्पल diet प्लान्स भी जो शेयर किए हैं, आप उनको भी चेक ज़रूर कर लीजिएगा। इस पूरे दिन भर के diet plan में हमें calories 1170 calories मिलती हैं। Protein 57 ग्राम्स है, काफ़ी अच्छी मात्रा में प्रोटीन्स मिल रहा है। कार्बोहाइड्रेट 118 ग्राम्स मिल रहा है फ्रेंड्स। फैट 51 ग्राम्स है और फाइबर की बात करूँ तो 44.24 ग्राम्स मिल रहा है। फ्रेंड्स इस diet plan में हमें प्रोटीन्स और फाइबर काफ़ी अच्छी मात्रा में मिल रहा है। सो आप सभी इसे ज़रूर ट्राई करके देखिएगा और जब भी ट्राई करेंगे ना तो अपने जो भी फीडबैक्स है मेरे साथ नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करिएगा। इन रेसिपीज़ की एक पिक्चर लेकर मेरे साथ इंस्टाग्राम में भी ज़रूर शेयर करिएगा। मेरे इंस्टाग्राम का आईडी है diet kundali twenty four, आप मुझे वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ फ्रेंड्स मैंने आप सभी के साथ कई सारी weight loss diet plan और रेसिपीज़ की वीडियोस भी शेयर की हुई हूँ। उनमें से कुछ diet plan और रेसिपीज़ की वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहाँ से देख सकते हैं। और बाकी सारे रेसिपीज़ के लिए आप मेरे चैनल को एक बार विजिट ज़रूर करिएगा। Thank you, thank you so much. फिर से मैं मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। Until then bye, take care.